अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए हैं। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में Kitchen Tips लेके आए हैं, बहुत ही काम आने वाला है और आपका बहुत ही किचन का पैसा बचत होने वाला है। यहाँ पर हम सबसे पहले ब्रेड का टिप्स दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ पर हम अक्सर ब्रेड लाते हैं, हम लोग ब्रेड लाते हैं तो इस तरह से तो थोड़ा मोड़ा बच जाता है, बच जाता है तो ऐसे ही हम लोग रख देते हैं तो सूख जाता है, खाने में टेस्टी भी नहीं लगता है और फेंका जाता है, बर्बाद हो जाता है। लेकिन आज के बाद ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर हम दिखाते हैं, ये जो ऊपर वाला ब्रेड का पार्ट है वो वाला खाना नहीं है, लास्ट में खाइएगा जब ब्रेड ख़त्म हो जाएगा उस समय इस तरह करके ब्रेड को ढक के रख दीजिएगा। ऊपर वाला पार्ट को जिस तरह हम लोग बेकरी के पास लेते हैं उसी तरह रहेगा, एकदम फ्रेश रहेगा और सॉफ्ट रहेगा। अब यहाँ पर हम पैकेट में भर दिए हैं और अच्छी तरह से यहाँ पर हम बंद कर लेंगे और यहाँ पर एक रबर बैंड लगा लेंगे। इस तरह रखने से आपका ब्रेड एकदम सॉफ्ट रहेगा और लगेगा हम अभी ख़रीद के लाए उसी तरह एकदम ताज़ा रहेगा, फ्रेश रहेगा। अब दो दिन तीन दिन भी रख के खा सकते हैं, आपका ब्रेड एकदम हार्ड नहीं होगा। देख ये वाला टिप्स आप लोग का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। तेल खरीद के लाते हैं और इस तरह करके हम लोग पैकेट काट करके डब्बे में भर देते हैं, लेकिन थोड़ा मोड़ा तेल पैकेट में रहले रहता है। इतना सा ध्यान देने से आपका तेल का भी बचत हो जाएगा और किचन का भी बहुत सारा पैसा बचत हो जाएगा। देखिए यहाँ पर हम एक कटोरा लेंगे और कटोरा में कितना सारा तेल निकलेगा। थोड़ा थोड़ा चीज़ में ध्यान देने से ही आपका किचन का पैसा बचत होने वाला है। अब देखिए यहाँ पर हम दिखाते हैं, यहाँ पर हम इस तरह करके खड़ा करके रखेंगे पैकेट को कटोरा का ऊपर और यहाँ से छः मिनट इस तरह करके खड़ा करके रख देने से आपका जितना भी पैकेट में तेल है सब कटोरा में आ जाएगा। दिखाते हैं अभी कितना सारा तेल मेरा बर्बाद हो जाता। थोड़ा सा ध्यान देने से आपका किचन का बहुत सारा पैसा बचत होने वाला है। देखिए इतना सारा मेरा रिफाइन तेल निकला है। ऐसे ही हम लोग पैकेट काट करके डब्बे में भर देते हैं, ऐसे ही फेंक देते हैं। थोड़ा थोड़ा चीज़ में किचन का ध्यान देने से इतना सारा आपका किचन का बचत होने वाला है। देखिए इतना सारा रिफाइन तेल निकला है मेरा, ये कोई काम में लग जाएगा। सब्जी उब्जी में दीजिए, चाहे पराठा बनाइए, आसानी से बन जाएगा। सब लोग का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम आटा लेकर के हम टिप्स दिखा रहे हैं आप लोगों को। यहाँ पर अक्सर क्या होता है, हम लोग का रमज़ान का महीना अभी चल रहा है। रमज़ान का महीना में जब शाम को हम लोग आटा गूंदते हैं तो थोड़ा मोड़ा बच जाता है। जब बच जाता है तो हम लोग फ्रिज में रख देते हैं, बाहर में रहने से तो ख़राब हो जाएगा, इसीलिए फ्रिज में रख देते हैं। फ्रिज में बहुत सारा हार्ड हो जाता है तो हम लोग रोटी बनाने में बहुत ही दिक्कत होता है। इस तरह करके गर्म पानी लीजिए और आटा को ऊपर में रख दीजिए, एकदम तुरंत रोटी बन के तैयार हो जाएगा जब सहरी का समय होगा तो। अब देखिए यहाँ पर हम ढक्कन बंद कर दें, जितना भी गर्म पानी का भाप है सब आटा में आ गया है और देखिए एकदम अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। यहाँ पर एकदम तुरंत रोटी बन के तैयार हो जाएगा, इसमें ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगा और ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा।
इस तरह करके कीजिए, बहुत ही आसानी होगा किचन का, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। ये वाला आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम रोटी बना के दिखाते हैं किस तरह मेरा रोटी एकदम नरम रोटी बनेगा। लगेगा अभी हम आटा गूंद करके हम रोटी बना रहे उसी तरह लगेगा। और यहाँ पर एकदम समय से पहले रोटी बन के तैयार हो जाएगा। अक्सर क्या होता है, हम लोग फ्रिज से निकाल के रोटी जब बेलते हैं तो बहुत ही समय लगता है, बहुत ही दिक्कत होता है। इस तरह करके अगर बेलिएगा तो रोटी भी सॉफ्ट होगा और समय भी नहीं लगेगा, समय से पहले रोटी बन के तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम बेल के दिखाते हैं, देखिए कितना अच्छी तरह से रोटी बेला रहा है। अभी हम आटा गूंद करके रोटी बना रहे हैं, उसी तरह एकदम आसानी से बेला रहा है। देखिए इस तरह करके अगर बेलिएगा तो आपका किचन का समय भी बहुत ज़्यादा बच जाएगा और जल्दी काम बन जाएगा आपका। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। देखिए कितना आसानी से रोटी बन के तैयार हो गया है और सहरी का समय एकदम तुरंत बन के तैयार हो जाएगा। कितना आप फ्रिज में रखिएगा तुरंत बन के तैयार हो जाएगा। अब देखिए क्या होता है, हम लोग रोटी बना के बेलना चकला को साइड में रख देते हैं, लेकिन इसके बाद ऐसा नहीं रखना है। यहाँ पर हम एक बूंद सरसों का तेल चाहे रिफाइंड का तेल दोनों कोई भी चीज़ दे सकते हैं और अच्छी तरह से यहाँ पर चकला में मिलाना है और बेलन में भी मिलाना है। इस तरह मिला के रखने से क्या होगा, आप कभी भी रोटी बनाइए, सुबह शाम कभी भी बनाइए, आपका रोटी एकदम बहुत ही अच्छी तरह से बनेगा और बेलना चकला भी एकदम फ्रेश रहेगा। देखिए यहाँ पर हम बेलन में भी दे करके रख देंगे। जब भी आप रोटी बनाइए इस तरह करके रखिएगा तो आपका चकला दोनों एकदम अच्छा रहेगा, ख़राब नहीं होगा। क्या होता है ऐसे ही रख देते हैं तो ख़राब हो जाता है। अब अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम आटा लिए, आटा ये फ्रेश आटा नहीं है, जो हम लोग रोटी बनाते हैं वो ज़्यादा दिन रह जाता है, दो दिन तीन दिन तो हम लोग ऐसे इधर उधर फेंक देते हैं, चींटी वगैरह को दे देते हैं। लेकिन ये वाला हम क्या करेंगे दिखाते हैं अभी। यहाँ पर हम एक बर्तन धोने वाला साबुन लिए हैं, उस साबुन को इस तरह करके हम घिस लेंगे छन्नी से। और छन्नी से घिसने के बाद क्या करेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, ज़रूर स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा ये वाला टिप्स क्या है। यहाँ पर हम ज़्यादा साबुन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, थोड़ा सा ही साबुन का इस्तेमाल होगा और बहुत सारा चीज़ इसमें धुलाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम इतना साबुन को घिस लिए हैं, इससे ज़्यादा हम साबुन को नहीं घिसेंगे। देखिए यहाँ पर हम इतना सा ही साबुन को घिसेंगे। जो बचा हुआ आटा रहता है, जो हम लोग रोटी बनाते हैं तो उसमें रोटी तो बनाते बनाते आटा ख़राब हो जाता है तो हम लोग चींटी वगैरह को दे देते हैं, लेकिन चींटी वगैरह को नहीं देना है। इस तरह कीजिएगा तो आपका बहुत सारा काम बनेगा। और अच्छी तरह से यहाँ पर हम साबुन को मिला लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम साबुन को मिलाने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर हम इतना सा ही साबुन को हम घिसे हैं, ज़्यादा नहीं घिसे हैं, हल्का सा घिसने से ही बहुत सारा चीज़ यहाँ पर धुला जाएगा। अब देखिए अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिला लिए हैं साबुन को और आटा को दोनों को। अब यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी दे करके अच्छी तरह से यहाँ पर हम आटा को सानेंगे इस तरह करके। इस तरह सान काम आने वाला टिप्स हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं, ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से आटा को सान लिए, ज़्यादा गीला भी नहीं करना है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है, इस तरह थोड़ा सा नरम करना है, इससे ज़्यादा नरम नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से मिला लिए, यहाँ आगे दिखाते हैं क्या करेंगे इसको। बहुत ही आसानी से ये साफ़ हो। यहाँ पर हम अच्छी तरह से सान लिए हैं आटा और साबुन को। अब यहाँ पर दिखाते हैं एक कढ़ाई लिए हैं, कढ़ाई मेरा देखिए कितना सारा गंदगी है। ये गंदगी एकदम कैसे तुरंत ख़त्म हो जाएगा, अभी हम दिखाते हैं। यहाँ पर हम आटा और साबुन को हम मिलाए हैं। यहाँ पर हम डालेंगे कढ़ाई में, एकदम अच्छी तरह से मिलाना है। जितना भी काला है सब अभी तुरंत ख़त्म हो जाएगा। जितना ऐसे ही साबुन में जल्दी साफ़ नहीं होगा, उससे कहीं ज़्यादा ही थोड़ा सा आटा मिलाने के बाद साफ़ कीजिएगा तो एकदम तुरंत साफ़ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम इस तरह मिलाने के बाद दो मिनट, तीन मिनट के लिए रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम घिसेंगे। दो तीन मिनट हो गया है। अब देखिए यहाँ पर हम जो बर्तन धोने वाला बरस रहता है उसी में हम घिसेंगे। देखिए अच्छी तरह से यहाँ पर हम घिस के दिखा रहे हैं, एकदम तुरंत ख़त्म हो जाएगा, किस तरह एकदम साफ़ होगा अभी हम दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ये बहुत ही काम आने वाला टिप्स हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ये वाला टिप्स हम पहले घर में आजमा के देखे, फिर हम आप लोग के पास शेयर किए हैं। ये बहुत ही और सरफ से आप बहुत सारा बर्तन धोए होंगे, लेकिन इस तरह करके थोड़ा सा आटा मिला करके बर्तन को धोइए, बहुत ही चमक आएगा। और ऐसे ही साबुन से धोते हैं तो क्या होता है, कहीं कहीं दाग रह जाता है, लेकिन इस तरह करके एकदम धोइएगा तो आपका बर्तन में ज़रा सा भी दाग नहीं रहेगा, जो साबुन का निशान है वो भी नहीं रहेगा। इतना सा में ही बहुत सारा बर्तन आपका धुलाया जाएगा। कढ़ाई नहीं, कोई भी चीज़ रहे, सॉसपेन रहे, चाहे कुकर रहे, जिसका काला पड़ा हुआ है, इस तरह करके घिसिए, एकदम तुरंत साफ़ हो जाएगा। देखिए किस तरह एकदम साफ़ हो गया है। ऐसे ही साबुन धोने से इतना साफ़ नहीं होता है जितना आटा मिला के थोड़ा सा धोने से साफ़ होता है। देखिए किस तरह चमक आ गया है, एकदम चुटकियों में ये वाला साफ़ होकर के तैयार हो गया है। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा सोनी होम ब्लॉग चैनल में। कौन सा कौन सा आप लोग का टिप्स पसंद आया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। वही देखिए यहाँ पर हम एक झारा लिए। झारा में क्या होता है, हम लोग कोई भी छानते हैं तो इस तरह करके तेल जम जाता है और कितनों रगड़ने से भी वो छूटता नहीं है। जो यहाँ पर हम साबुन और आटा को मिला के हम घोल बनाए हैं, साने हैं, उसको हम इस्तेमाल करेंगे और देखिए किस तरह एकदम तुरंत साफ़ हो जाएगा। यहाँ पर हम वही वाला साबुन दे रहे हैं जो हम मिला के रखे वही वाला, और उसी से हम घिसेंगे। जो यहाँ पर बर्तन धोते हैं वही वाला बरस से हम घिसेंगे। यहाँ पर देखिए चारों तरफ इस तरह करके मिलाना है साबुन को और अच्छी तरह से घिसना है। एकदम तुरंत जितना भी आपका तेल जमा हुआ है सब झारा से निकल जाएगा और आपका एकदम चमक आ जाएगा। बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। देखिए किस तरह साफ़ हो गया है, एकदम लग रहा है नया जैसा, एकदम मार्केट से ख़रीद के लाए उसी तरह लग रहा है। कहीं भी मेरा तेल का निशान जो रहता है दागी दागी जमा हुआ वो कहीं नहीं है, एकदम तुरंत ख़त्म हो गया है। देखिए यहाँ पर हम नज़दीक से दिखा रहे हैं। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा सोनी होम ब्लॉग चैनल में। फिर मिलते हैं अगले टिप्स।